Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA 1st semester में है, सोशियोलॉजी के पेपर लेके आए हैं और इसमें हम एमसीक्यू क्वेश्चन मतलब ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चनों को देखेंगे, जिसे हम बहुविकल्पीय क्वेश्चन बोलते हैं। और ये एग्जाम 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे। और जो भी छात्र एग्जाम जितने भी दे रहे हो मोस्ट important question बेटा 2022 के लिए। और ये पार्ट टू है वीडियो का, ये पार्ट टू है। पार्ट वन मैं पहले से अपलोड कर रखा हूँ, एक से लेकर चार तक और पाँच से लेकर आठ तक को देखेंगे हम लोग, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं, हम लोग पार्ट टू में इसको देख रहे हैं, पार्ट वन हम पहले से करा चुके हैं। और सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें और पहली बार चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। 2022 में हमने आने वाले क्वेश्चन दिए हैं, आप उन क्वेश्चनों को याद कर लेना और 85% प्लस देखने को मिलेगा, वहां से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। जिन जिन छात्रों में, जिन जिन छात्रों की यूनिवर्सिटी में एमसीक्यू क्वेश्चन मतलब कि ऑब्जेक्टिव टाइप या फिर बहुविकल्पीय क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है, आप उनकी तैयारी कर लो अच्छे तरीके से, जो मैं आपको करा रहा हूँ वीडियो के थ्रू, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर देंगे, ठीक है बेटा। देखो ये क्वेश्चन को देखेंगे, पहला क्वेश्चन आपके सामने है, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे, क्या रहने वाला है। देखो बेटा यहाँ बोला गया है समाजशास्त्र में समाज का अर्थ क्या होता है। <clears throat> बताओ इस क्वेश्चन का आंसर होगा समाजशास्त्र में समाज का अर्थ क्या होता है। तो सभी का आंसर आएगा बेटा, क्या हो जाएगा, व्यक्तियों के अंतर कह सकते हैं, अंतर व्यक्तित्व जो वो संबंध होता है, मतलब व्यक्तियों के व्यक्तियों के अंदर मतलब आपस में जो संबंध होता है उसको ही बोलते हैं समाज। ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देने वाले हैं, क्या रहेगा। कह रहा है किस समाजशास्त्र में समाज की परिभाषा में रीति रिवाज, कार्य प्रणाली, अधिकार, पारस्परिक सहयोग, सामाजिक विभाग, व्यवहार के नियंत्रण एवं स्वाधीनता की विशेषताओं का उल्लेख किया है। वो कौन से राइटर थे या फिर कौन से शास्त्री थे, इस प्रकार से कह सकते हैं आपसे। तो आप सभी कहेंगे वो थे मैकाइवर और पेज। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, इस क्वेश्चन को देखेंगे। देखो ये क्वेश्चन आप सभी लोग बताने वाले हैं। तीसरे क्वेश्चन का आंसर होगा निम्न, किसने कहा कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। किसने कहा कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। किसने कहा था कि समाज सामाजिक संबंधों का जाल है। इस क्वेश्चन का आंसर देंगे सभी लोग, तो सभी का आंसर आएगा बेटा ऑप्शन नंबर क्या होगा, ये भी हमारा मैकाइवर और पेज ने कहा था। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, समाज एक अपूर्तक धारणा है, ये कथन किसका है, ये किसने कहा था, कहा था बताओ। जो कह सकते हैं अमूर्तक, जो अमूर्तक कह सकते हैं अमूर्त जो धारणा है, ठीक है, सामाजिक अमूर्त धारणा है, ये किसने कहा था। अमूर्त धारणा ये किसने कहा था। <clears throat> र्यूटर ने कहा था, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है समाज अमूर्त क्या है? जो समाज अमूर्त है वो है क्या? तो आप कहोगे ये सामाजिक संबंधों का कारण है, सामाजिक संबंधों का कारण है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया, इस क्वेश्चन को देखेंगे सभी लोग। यहाँ का निम्नलिखित से कौन समाज की विशेषता नहीं है? कौन समाज की विशेषता नहीं है सभी लोग बताएंगे, कौन समाज की विशेषता नहीं है? तो आप कहोगे स्थायी प्रकृति क्या है? स्थायी प्रकृति एक समाज की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्न में कौन सा समाज का लक्षण नहीं है? कौन सा समाज का लक्षण नहीं है? तो आपको जो समाज का लक्षण नहीं है वो है अपरिवर्तनशीलता। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। बेटा उस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट बताओ, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा फटाफट बताएंगे। यह कह रहा है समाज से बिल्कुल भिन्न एक समाज कोई भी ऐसा संगठन है जिसके माध्यम से व्यक्ति अपना जीवन व्यतीत करता है। यह कथन किसका है? तो सभी का आंसर ऑप्शन नंबर ए आएगा, र्यूटर का है। ठीक है, क्या होगा? र्यूटर कह सकते हैं, र्यूटर का है ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया ए परम सत्य आंसर होगा। अब समुदाय से रिलेटेड जितने क्वेश्चन बनेंगे उन क्वेश्चनों को देखेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो देखो पहला क्वेश्चन है, समुदाय एक ऐसा सामाजिक समूह है जिसमें कुछ सीमा तक हम की भावना होती है तथा जो एक निश्चित क्षेत्र में निवास करता है। ये परिभाषा किसकी है? ये परिभाषा किसकी है? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। बेटा क्या होगा, देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा चेक करो और फटाफट कमेंट सेक्शन बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या रहने वाला है। बिल्कुल ठीक रहेगा बेटा ऑप्शन नंबर सी। देखो ऑप्शन नंबर इसकी बात की जाए option number C is right होगा। ठीक है, बोगार्ट्स बिल्कुल राइट है, ऑप्शन नंबर सी जिसने भी दिया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ बात करने वाले हैं समुदाय सबसे छोटा ऐसा क्षेत्रीय समूह है। देखो समुदाय सबसे छोटा एक क्षेत्रीय समूह है। इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। <clears throat> देखो यहाँ क्या है कि देखो समुदाय सबसे छोटी ऐसा ऐसा क्षेत्रीय समूह है जिसमें सामाजिक जीवन के समस्त पहलू आते हैं। इसे किसने कहा था कि सामाजिक, देखो ऐसा जो समाजशास्त्र कह सकते हैं, सामाजिक जीवन के सारे पहलू आते हैं, ऐसा समुदाय है वो कौन सा है, वो किसने कहा था? <clears throat> सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। डेविस ने कहा था, ऑप्शन नंबर बिल्कुल सी इज राइट होगा, ठीक है, किंग्सले डेविस ने कहा था, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है समाज, देखो <clears throat> देखो समुदाय, समुदाय की पहचान यह है कि व्यक्ति अपना संपूर्ण जीवन पूर्ण रूप से उसी में व्यतीत कर सकता है। ये कथन किस समाजशास्त्री का है? सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। बताओ कि समुदाय की पहचान यह है कि व्यक्ति अपना संपूर्ण जीवन पूर्ण रूप से उसी से या उसी में व्यतीत कर सकता है, ये किसने कहा था, ये कथन किसका है, सभी लोग बताएंगे। बहुत ही बढ़िया, डेविस का है ये भी, ठीक है, किंग्सले डेविस का है, ऑप्शन नंबर जिसने भी कहा है डी इज राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो यह बोला गया है किसी समिति क्षेत्र के अंदर रहने वाले सामाजिक जीवन के संपूर्ण संगठन को ही समुदाय कहा जाता है। ये कथन किस विद्वान का है या किस शास्त्री का है? सब लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है? बिल्कुल राइट है बेटा, ऑप्शन नंबर क्या रहेगा, ए इज राइट रहेगा, ठीक है। और वन और जो निमकार्क थे, कार्फ, निमकार्फ, ऑप्शन नंबर जिसने दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी, देखो निम्नलिखित में से कौन सी समुदाय की विशेषता नहीं है, तो कौन सी है वो समुदाय की विशेषता नहीं है? तो आपको के विशेष उद्देश्य की पूर्ति एक समुदाय की विशेषता नहीं है, ऑप्शन नंबर सी की ओर जाएंगे, option number C. Next question यहां बोला गया है निम्नलिखित में से, देखो मैं थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूं ताकि आपको साफ दिखाई दे। कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से समुदाय की विशेषता नहीं है। अब यहां भी बोला गया है कौन से समुदाय की विशेषता नहीं है, बताओ कौन सी समुदाय की विशेषता नहीं है, सभी लोग बताएंगे। निम्नलिखित में से कौन सी समुदाय की विशेषता नहीं है, तो सभी का आंसर आएगा बेटा। इस क्वेश्चन का भी आंसर आप सभी लोग देंगे। बिल्कुल ऐच्छिक जो कह सकते हैं ऐच्छिक सदस्यता है ये, आप देख रहे हैं ये क्या एक समुदाय की विशेषता नहीं है ऐच्छिक वाली, option number D is right रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया निम्नलिखित में कौन एक समुदाय है, कौन एक समुदाय है? <clears throat> गांव एक समुदाय है, परिवार, स्कूल, जाति, कौन एक समुदाय है? सभी लोग बताएंगे इस क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल राइट होना चाहिए बेटा साथ में क्वेश्चन का आंसर। बिल्कुल गांव जो है ना, गांव एक समुदाय होता है, ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है <clears throat> ए परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है लघु, लघु समुदाय, देखो कह रहा है लघु समुदाय की अवधारणा किस विद्वान की है, तो कौन से सम, जो समाजशास्त्री थे जिसने लघु समुदाय की अवधारणा के बारे में वर्णन किया था, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे।
रेडफील्ड थे जो ना, कह सकते हैं रॉबर्ट रेडफील्ड थे, इन्होंने लघु समुदाय की अवधारणा दी थी। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे तो देख सकते हैं रॉबर्ट रेडफील्ड के अनुसार लघु समुदाय की विशेषता का लक्षण क्या था। हमसे लक्षण पूछा है, उसकी विशेषता का लक्षण क्या था लघु समुदाय की, तो वो था उपरोक्त सभी लक्षण थे। आप देख सकते हो उपरोक्त सभी लक्षण थे। ये आपको दिखता होगा आत्मनिर्भरता, यहाँ लिखा है आत्मनिर्भरता, ठीक है, आत्मनिर्भरता याद रखो, आत्मनिर्भरता लिखा है, ये लघुता लिखा है, ठीक है, ये सजाइता बोल सजायता लिखा है। तो ये तीन जो है ना उपरोक्त सभी क्या है, एक लघु समुदाय के विशेषता, एक विशेषता है या फिर लक्षण कह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन को सभी लोग देखेंगे और क्वेश्चन का आंसर देंगे क्या रहेगा। इस क्वेश्चन को देखेंगे बेटा और क्वेश्चन का आंसर देखो, समिति और संस्था से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में कि ये भाई कह सकते हैं ये समिति क्या होती है, समिति इसकी परिभाषा किसने दी थी, कौन से विद्वान ने दी थी, वो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ से देखते हैं हम लोग। ये पहला क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ कह रहा है समिति व्यक्ति, देखो समिति व्यक्तियों का वह समूह है जो एक समान उद्देश्य अथवा उद्देश्यों के समूह की प्राप्ति के लिए संगठित होता है। ये कथन किस विद्वान का है, आप सभी लोग बताएंगे। मोस्ट important question है, आप सभी लोग क्वेश्चन का आंसर देते रहेंगे और ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करते रहेंगे, ठीक है, और लाइक करते रहेंगे। पहली बार चैनल पे है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। फटाफट करो बेटा, इस क्वेश्चन का आंसर दे दो फटाफट, क्या रहेगा बेटा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। हाँ सभी लोग बताएंगे। ऑप्शन नंबर क्या रहेगा पहले का, बिल्कुल ठीक है, मैकाइवर और पेज। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्ता आंसर होगा, ये वाले सभी लोग राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, कह रहा है किसी विशेष उद्देश्य को प्राप्ति करने के लिए मिल जुलकर, मतलब मिलजुल कर कार्य करने वाले समूह की समिति को कहा जाता है, ठीक है, कार्य करने वाले जो कार्य करने वाले जो समूह होता है उसको समिति कहा जाता है। तो यहां बोला गया उपरोक्त में समाजशास्त्री की किसकी परिभाषा, ये परिभाषा किसने दी थी, ये परिभाषा किसने दी थी, किस समाजशास्त्री द्वारा दिया गया था कि किसी विशेष उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए मिलजुल कर कार्य करने वाले समूह को समिति कहते हैं। कि मिलजुल कर जो काम करते हैं, कार्य करते हैं, उनको ही समिति बोला जाता है। ये किस समाजशास्त्र ने बोला था, समिति की परिभाषा दी थी, सभी लोग बताएंगे। बोगार्ट्स ने दी थी, ऑप्शन नंबर बिल्कुल ठीक है, जिसने भी दिया है ऑप्शन नंबर सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि हम समिति के सदस्य हो सकते हैं, हम समिति के सदस्य हो सकते हैं परंतु संस्था के नहीं, परंतु संस्था के नहीं हो सकते। ये किसने कहा था, ये किसने कहा था कि हम समिति के सदस्य हो सकते हैं परंतु संस्था के नहीं हो सकते, ये किसने कहा था बताओ।
मैकाइवर और पेज ने कहा था। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बेटा क्या, ऑप्शन नंबर क्या है, बी इज राइट होगा, ठीक है। माइकाम्बर कह सकते हैं, मैकाइवर और पेज, जो पेज थे पेज, ठीक है, जा होगा लास्ट में पेज, याद रखिए। ऑप्शन नंबर क्या है, बी इज राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इस क्वेश्चन निम्नलिखित में से कौन सी समिति की विशेषता नहीं है? देखो निम्न बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी विशेष आ, कौन सी विशेषता की समिति नहीं है, आपको बताना है। विशेषता नहीं है, समिति की विशेषता कौन सी नहीं है <clears throat> आपको ये बताना है। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। चौथे क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? <clears throat> स्थायी स्वभाव, स्थायी स्वभाव नहीं है, ऑप्शन नंबर एक की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी समिति की विशेषता नहीं है, कौन सी समिति की विशेषता नहीं है। सभी लोग इस क्वेश्चन का भी आंसर देंगे तो होगा निश्चित, क्या हो जाएगा बेटा, निश्चित भूभाग। ऑप्शन नंबर क्या है, निश्चित भूभाग भी एक समिति की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया निम्नलिखित में से कौन सी समिति है। देखो कौन सी समिति है, विवाह एक समिति है, स्कूल एक समिति है, एक कल्याणकारी संगठन एक समिति है, एक कह सकते हैं जो आ, मशाल एक जुनू कह सकते हैं जुलूस जो होता है, मशाल जुलूस होते हैं, वो एक समिति होती है, आपको बताना है। एक कल्याणकारी जो संगठन होता है वो एक समिति कहलाती है। ऑप्शन नंबर जिसने सी दिया है परम सत्य आंसर होगा। एक कल्याणकारी, किसी कल्याण के बारे में सोचती है, वो एक समिति कहलाती है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। संस्था शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? संस्था शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? सभी लोग बताएंगे। संस्था शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? संस्था शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था, जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो मानवीय अब आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए, मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए संगठित और स्थापित प्रणालियों प्रणालियां ही सामाजिक संस्थाएं हैं। ये परिभाषा किसकी है? ये परिभाषा किसकी है? सभी लोग बताएंगे। आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? निनकॉर्फ की है। देखो निनकॉर्फ की और आर्गन, ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। यहाँ कह रहा है समाज द्वारा स्थापित, समाज द्वारा स्थापित नियमों और कार्य प्रणालियों की व्यवस्था को क्या कहते हैं? देखो जो समाज द्वारा स्थापित नियम होते हैं और और कार्य प्रणालियों की जो व्यवस्था होती है उसको क्या कहते हैं? तो उसे दोस्तों संस्था कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, इस क्वेश्चन को सभी लोग आंसर देंगे। संपूर्ण संस्था की अवधारणा किसने दी? संपूर्ण संस्था की अवधारणा किसने दी थी? सभी लोग बताएंगे। संपूर्ण संस्था है उसकी अवधारणा किसने दी थी? सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे, क्या रहने वाला है। संपूर्ण संस्था की अवधारणा किसने दी थी? ये मोस्ट important question है और आपके एग्जाम में 100% पूछे जा रहे हैं। यही क्वेश्चन रिपीट होंगे बेटा, सारे क्वेश्चन ध्यान रखना, यही छप के आएंगे, इन क्वेश्चनों को याद कर लो। बताओ इस क्वेश्चन का क्या होगा आंसर? संपूर्ण संस्था की अवधारणा किसने दी थी? <clears throat> इरविंग ने दी थी बेटा, इरविंग गॉफमैन ने, ठीक है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, यहाँ कह रहा है संस्था की प्रकृति होती है, एक सामाजिक संस्था होती है, एक सामाजिक संस्था है वो कैसी होती है बताओ, एक सामाजिक संस्था है वो कैसी होती है? अमूर्त होती है, जिसने भी ऑप्शन दिया है बी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी संस्था की विशेषता नहीं है, कौन सी संस्था की विशेषता नहीं है, हमसे पूछा गया है कौन सी संस्था की विशेषता नहीं है। तो सभी का आंसर आएगा बेटा जो है, जो मूर्त प्रकृति है वो एक संस्था की विशेषता नहीं है, ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी एक संस्था है, कौन सी एक संस्था है आपको ये बताना है, संस्था की बात आ रहा है, कौन सी एक संस्था है बताओ। संस्था इसमें विवाह, धर्म, परिवार या फिर उपरोक्त सभी, इसमें संस्था कौन सी है, संस्था कौन सी है बेटा? सभी लोग उपरोक्त सभी ये संस्थाएं हैं बेटा। धर्म भी एक संस्था है, एक विवाह भी संस्था है, परिवार भी एक संस्था होती है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में कौन समिति और संस्था दोनों है, कौन समिति और संस्था दोनों है बताओ। संस्था भी है और समिति भी है, तो एक दल जो होगा ना, राजनीतिक दल, एक क्या होती है, एक संस्था भी होती है और एक समिति भी होती है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे बेटा, बी साइलेंट होगा क्या, देखो चेक करो एक बार। देखो परिवार, सॉरी ये परिवार हो जाएगा इसका आंसर बेटा, परिवार होगा, राजनीतिक दल नहीं होगा, इसका आंसर परिवार होगा। कि परिवार क्या होता है बेटा, एक समिति भी होती है और एक संस्था भी होती है परिवार, ठीक है। ऑप्शन नंबर बेटा ए रहेगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है कि हम निम्न में से किसके सदस्य नहीं है, जो हम हैं वो निम्न में से किसके सदस्य नहीं है, परिवार के नहीं है, संस्था के नहीं है, समिति के नहीं है, समुदाय के नहीं है। आप सभी का आंसर आएगा हम संस्था के जो है, संस्था के हम सदस्य नहीं है, संस्था के। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। अब हम बात करने वाले हैं इस पॉइंट से जो क्वेश्चन एग्जाम में बनते हैं जिसे कहते हैं सामाजिक समूह। सामाजिक समूह से कुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उन क्वेश्चनों को हम देखेंगे, उसके बाद वीडियो को वहीं एंड करेंगे, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लीजिए, उसके बाद में देखते हैं हम क्या होने वाला है। इस क्वेश्चन को देखो फटाफट क्या रहेगा, सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे क्या रहने वाला है। तो देखो यहाँ बोला गया है किसने कहा कि समूह, देखो कह रहा है किसने कहा, जस्ट मोमेंट रुकेंगे एक मिनट। <clears throat> देखो यहां बोला गया है किसने कहा कि समूह से हमारा ता, तात्पर्य मनुष्य के किसी भी ऐसे संकलन संकलन से है जो एक दूसरों के साथ समूह जो सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताना है कि किसने कहा कि समूह से हमारा तात्पर्य मनुष्य के किसी भी ऐसे संकलन से है जो एक दूसरे के साथ सामाजिक संबंध स्थापित करते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग आंसर देंगे। क्या रहेगा पहले क्वेश्चन का आंसर बेटा, इस क्वेश्चन का आंसर दो, किसने कहा था ये? तो आप सही कहेंगे ये मैकाइवर और पेज ने कहा था। ऑप्शन नंबर जिसने बी दिया है परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है।
मैकाइवर और पेज हो जाएगा, option number B is right है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है जब कुछ व्यक्ति सामाजिक संबंधों के कारण एक दूसरे से, ठीक है, समीपता अनुभव करते हैं, समीपता मतलब समीप आने का अनुभव करते हैं, तब उससे एक समूह कहा जाता है। और इसे कथन किसका है या फिर ये कथन किसका है? जब वो पास आएंगे एक समूह बन जाएगा, और जब समूह बनेगा तो ये किसने कहा था कि भैया तुमने ऐसे से करोगे तो ये समूह कहलाएगा, ये किसने कहा था? ये भी बेटा मैकाइवर और पेज ने कहा था। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किसे सामाजिक समूह कहेंगे? निम्नलिखित में से किसे सामाजिक समूह कहेंगे? सभी लोग बताएंगे किसको बेटा सामाजिक समूह कहा जाएगा। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। आप सभी का आना है समाज सेवक, जो सेवी कह सकते हैं, समाज सेवक संगठन होता है, तो उसके लिए कहा जाएगा। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखा जाएगा, यहां देखो बोला गया है सामाजिक समूह को अंता एवं बाह्य समूह में कितने वर्गीकृत किया था, ये किसने वर्गीकृत किया था और कितने भागों में वर्गीकृत किया था, ये भी पूछ लेते हैं आपसे। तो आप इस पहले इतने को किसने वर्गीकृत किया, पहले ये देखो कि सामाजिक समूह को अंता और बाह्य समूह में जो वर्गीकृत किया था वो किसने किया था, दो भागों में किया, अंत एक भाग में पूछ लेता है कितने भागों में किया, तो आपको दो भागों में। अब किसने किया तो वो भी पूछ लेता है, तो उसको बताओ किसने किया था वो देख लो। तो बेटा जो थे डब्ल्यू जी समनर थे, उन्होंने इसको वर्गीकृत किया था। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है बी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है वह समूह जिसमें हम दूरी एवं संदेह बनाकर रहते हैं उसे कहते हैं। बताओ हम क्या है, दूरी बना के रहते हैं और संदेह बना के रहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं? वह समूह जिसमें हम दूरी को बना के रखें और संदेह बना के रखें तो उसको क्या कहेंगे? उसको कहते हैं वह समूह, उसको वह समूह बोला जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग देंगे। देखो ध्यान से, किसने कहा कि अपनेपन की भावना किसी व्यक्ति को, किसी व्यक्ति को किसी अंता समूह का सदस्य बनाती है? कौन की? अपनेपन की भावना और अंता समूह की क्या बनाती है? अंता समूह की सदस्य बनाती है और बाहरी समूह से पृथक करती है। और बाहरी जो समूह होता है मतलब कि झगड़ना वगड़ना दूर रहना, उससे पृथक करती है, उससे अलग होती है। ये किसने कहा था? तो सभी का आंसर आएगा ये भी बेटा किसने कहा था? वर्गीकृत जब उन्होंने कहा तो उन्होंने कहा होगा क्या होगा? W G Sumner, W G Sumner ने ही वर्गीकृत किया था इन्हें अंता समूह और बाह्य समूह में, ठीक है, तो उन्हीं ने कहा होगा option number A. Next question है प्राथमिक समूह की अवधारणा दी, तो प्राथमिक समूह की जो अवधारणा दी थी वो किसने दी थी, या प्राथमिक समूह शब्द सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया, ये पूछ लेता है। किसने किया था बेटा?
चार्ल्स और कूले ने किया था। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया Charles H Cooley, Charles H Cooley, option number जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक समूह की कौन सी विशेषता नहीं है? प्राथमिक जो समूह है उसकी जो विशेषता नहीं है वो कौन सी नहीं है? तो आप सभी कहोगे संबंधों की, क्या कह सकते हैं, संबंधों की अस्थायी प्रकृति, ये एक विशेषता नहीं है। ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है? तो कौन सी प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है? तो सभी कहोगे औपचारिक संबंध। एक क्या है बेटा? औपचारिक संबंध, ये प्राथमिक समूह की विशेषता नहीं है। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, यहां कह रहा है द्वितीयक समूह वे समूह है जिनमें घनिष्ठता की कमी का अनुभव होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है? घनिष्ठता की कमी का अनुभव होता है। ये कथन किसका है? ये कथन किसका है? तो आप सभी कहेंगे आगवर्ण एवं तथा कह सकते हैं निमकार्फ, निमकार्फ का और आगवर्ण का है। ऑप्शन नंबर बी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, किसने कहा कि वे सभी समूह द्वयक कह सकते हैं द्वितीयक है जो प्राथमिक नहीं है। द्वितीयक तो है लेकिन जो प्राथमिक नहीं है। ठीक है, ये किसने कहा? तो आप सभी का आएगा आंसर रोवार्ड ने कहा था। किसने कहा था? रोवार्ड बिस स्ट्रीट। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर है। विस स्ट्रीट ने कहा था, ऑप्शन रोबार्ड ने। ऑप्शन नंबर ए की ओर जाएंगे। यहां कह रहा है द्वितीयक समूह में किस प्रकार के संबंधों की प्रधानता होती है? बताइए। बोला गया है जो द्वितीयक समुदाय होता है उसमें किस प्रकार की या किस संबंध की प्रधानता होती है? तो आप औपचारिक संबंध की बात करेंगे। कैसे बेटा? औपचारिक, ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बारह का डी होगा, औपचारिक संबंध। ठीक है, औपचारिक संबंध, option number D. Next question यहां बोला गया है निम्न में कौन से, देखो है निम्न में कौन सी द्वितीयक समुदाय की विशेषता है? तो द्वितीयक समुदाय की जो विशेषता है वो समान हित है बेटा। सामान्य हित क्या है? द्वितीयक समुदाय की विशेषता है या फिर द्वितीयक समूह की विशेषता है, बात वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है द्वितीयक समूह की विशेषता कौन सी है? तो समान हित है, ऑप्शन नंबर ए की हो जाएंगे। यहाँ बोला गया है निम्न में कौन सी कौन सी विशेषता द्वितीयक समूह से संबंधित नहीं है? तो ऐसी कौन सी विशेषता है जो द्वितीयक संबंध से संबंधित नहीं है? तो आपका देखो व्यक्तित्व जो संबंध होता है, व्यक्तित्व संबंध वो नहीं है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सा निम्नलिखित में से कौन सा द्वयक समूह है? तो द्वयक समूह कौन सा होता है? तो यहाँ देखो बोला गया है श्रमिकों का जो गठन होता है वो द्वयक समूह के अंतर्गत रखा जाता है, ऑप्शन नंबर डी की ओर जाएंगे। <coughs> ठीक है बेटा, इस क्वेश्चन को देखो और सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देंगे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे पहली बार आए। और बेटा इसके अलावा कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके लिए एमसीक्यू को। इसको देखो, यहाँ कह रहा है बेटा संदर्भ समूह की अवधारणा का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो आप सभी कहेंगे हाईमैन ने किया था, ऑप्शन नंबर सी। इसकी नमे की बात करेंगे ये हम पार्ट टू में, साथ ही साथ हम पार्ट थ्री में बात करेंगे, तो हो सकता है चलो इसको नौवे को भी एंड कर देते हैं, उसके बाद दस से करेंगे हम लोग। देखो यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता पशु समाज की है, कौन सी है जो विशेषता पशु समाज की है, सभी लोग बताएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर दो, सभी लोगों का आंसर आना चाहिए बेटा जैविक समाज, जैविक सामाजिक व्यवस्था। देखो ऑप्शन नंबर दे रखा है, ऑप्शन नंबर डी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है समाज की, समाज की पशु से विभिन्न जो कह सकते हैं प्राणी शास्त्रीय विशेषता निम्न में से कौन सी है, आपसे पूछा गया है। जो विभिन्न प्राणी शास्त्रीय जो विशेषता होती है पशुओं की, मानव की पशुओं से भिन्न, तो वो कौन सी होती है? वो होती है उपयुक्त सभी। आप कहोगे विकसित मस्तिष्क भी अलग होता है, पशुओं का अलग होता है, मानव का अलग होता है, ठीक है। बोलने की क्षमता अलग होती है मनुष्य की और पशुओं की अलग होती है, ठीक है। धीरे खड़े कैसा सीधे खड़े होने की क्षमता पशुओं की अलग होती है, उसकी अलग होती है। उपयुक्त सभी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मानव समाज पशु समाज से किस अर्थ, अर्थ में भिन्न है, तो कौन सा ऐसा शब्द इसमें भिन्न है, तो आप कहोगे option number B is right होगा। समा, देखो मानव समाज में एक विकसित संस्कृति पाई जाती है, इस बात को याद रखिए, option number B is right होगा। आगे हम परिवार से रिलेटेड जितने क्वेश्चन आएंगे हम उन क्वेश्चनों को देखेंगे, फैमिली से रिलेटेड, ठीक है, उनका उद्गम किसने किया था वो सबको देखेंगे पार्ट थ्री में, पार्ट थ्री में देखेंगे। पार्ट थ्री वीडियो को आप देख सकते हैं, टेलीग्राम पर सारे लिंक दे रखे हैं और इसकी PDF, यदि आप इसकी PDF Download करना चाहते हैं तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाइए और वहां इसको PDF डाल रखी है और वहां से लिंक दे रखा है, लिंक पे टच करके आप सिंपली हमारी साइट पे डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए।